दिनांक 31 जुलाई 2023 की प्रातः नगर निगम में सफाई कर्मी के द्वारा 112 पर सूचना दी गई कि सेंट्रियो मॉल के पास कूड़ेदान के निकट एक अज्ञात महिला की लाश पड़ी हुई है। सूचना पर कोतवाली डालनवाला और शहर कोतवाली का पुलिस बल मौके पर पहुंचा। महिला को देखकर स्पष्ट हो रहा था कि उसकी हत्या कर शव को छिपाने के उद्देश्य से कूड़ेदान के पास डाला गया है। मौके पर फील्ड यूनिट की टीम बुलाकर साक्ष्य संकलन आदि की कार्यवाही की गई। उच्चाधिकारियों द्वारा मौके पर आकार निरीक्षण घटनास्थल किया गया। शव की बरामदगी का स्थल धारा चौकी होने के कारण संबंधित चौकी द्वारा शव के शिनाख्त के काफी प्रयास किए, परंतु शिनाख्त नहीं हो पाई तथा शव की शिनाख्त प्रयास कर देहरादून नालापानी रोड डालनवाला उम्र 35 वर्ष के रूप में हुई है। गठित पुलिस टीम द्वारा घटनास्थल के आसपास के सीसीटीवी कैमरों का अवलोकन करते हुए मुखबिर तंत्र को भी सक्रिय किया गया। इस बीच सीसीटीवी फुटेज के अवलोकन के दौरान टीम को प्रातः करीब 3 बजे के आसपास एक व्यक्ति उक्त महिला के शव को घसीटते हुए रोड के विपरीत साइड से लाकर कूड़ेदान के पास छोड़कर जाता हुआ दिखाई गया। फुटेज से प्राप्त व्यक्ति के हुलिये के मिलान हेतु टीमों द्वारा आसपास के लोगों से पूछताछ करने पर ज्ञात हुआ कि फुटेज में दिखाई दे रहा व्यक्ति वहीं पास में ही स्थित सुलभ शौचालय के बगल में बने कच्चे के मकान में रहने वाला था तथा सुलभ शौचालय का कर्मचारी राजेश पुत्र मन्नू उम्र 37 वर्ष निवासी कैनाल रोड बॉडी घाट नदी किनारे थाना राजपुर जनपद देहरादून है। बताए गए हुलिये के व्यक्ति के पास टीम पहुंची तो वो पुलिस को देखकर घबरा गया, जिस पर पुलिस को उस व्यक्ति की भूमिका संदिग्ध लगी। उसके शरीर पर काफी खरोंच के निशान थे, जिनके बारे में उसने बताया कि झाड़ियों से उसके शरीर पर खरोंचें आई हैं। इस दौरान विवेचना जब संदिग्ध राजेश के कमरे की तलाशी ली गई तो उसके कमरे से खून के दाग दीवार पर पड़े मिले। पूछताछ करने वाले अभियुक्त ने बताया कि दिनांक 30 जुलाई 2023 की रात को करीब 9 बजे जब वह रेलवे स्टेशन के पास शराब के ठेके के बाहर शराब पी रहा था तो मृतका भी उसे वहीं पर मिली थी। वह भी वहीं पर शराब पी रही थी। दोनों के बीच बातचीत होने के बाद उक्त महिला को वह अपने साथ अपने सुलभ शौचालय के बगल वाले कमरे में लेकर आ गया। कमरे में आने के बाद अभियुक्त और मृतका दोनों ने साथ बैठकर फिर से शराब पी। नशे में आने के बाद जब अभियुक्त ने उक्त महिला के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की तो महिला ने विरोध किया और अभियुक्त को काट दिया, जिसके बाद अभियुक्त को बहुत गुस्सा आया और नशे में होने के कारण महिला के सर को 3 से 4 बार दीवार पर मारा और कमरे में रखे छोटे एलपीजी सिलेंडर से महिला के सर व चेहरे पर वार किया, जिससे वह अचेत हो गई थी। फिर नशे की हालत में ही अभियुक्त ने उसके साथ दुष्कर्म किया। बाद में नशा कम होने पर देखा कि महिला की मौत हो गई है तो साक्ष्य छिपाने व बचने के लिए उसने शव को सड़क दुर्घटना की भांति दिखाने के लिए सड़क के किनारे रख दिया था।
पकड़े गए अभियुक्त राजेश उपरोक्त के द्वारा उक्त महिला के साथ दुष्कर्म करने की बात स्वीकार की गई, जिस पर उक्त अभियोग में धारा 376 भादवी के बढ़ोतरी की गई।
महिला का शव मिला था, अब आप लोगों ने अरेस्टिंग की, क्या इसमें कहानी निकल कर गया?
देखिए, कल सूचना मिली थी जिसके आधार पर एक महिला की डेड बॉडी जो है वो घटनास्थल पर बरामद हुई थी, जहां पर कि उसके सर पर चोट लगी हुई थी और इसके बाद उसकी संदिग्धता के आधार पर मुकदमा पंजीकृत कराया गया था और महिला के आइडेंटिफिकेशन के प्रयास किए जा रहे थे। महिला की आइडेंटिफिकेशन हुई है, जिसमें कि ये महिला मृतका गजरा के नाम से है, जो बिजनौर की रहने वाली है। इसके पश्चात जो है जो हमारी टीम इसके अनावरण हेतु लगी हुई थी, उसने जो है सीसीटीवी फुटेज में एक संदिग्ध व्यक्ति को आइडेंटिफाई किया और संदिग्धता के आधार पर जब उस व्यक्ति से पूछताछ की गई तो इस घटना का अनावरण हुआ, जिसमें कि उसके द्वारा यह बताया गया कि इस महिला को वो अपने साथ अपने कमरे में ले गया था और शराब पीने के पश्चात उसने उस महिला के साथ दुराचार का प्रयास किया। जबकि महिला ने विरोध किया तो उसने उसका सर दीवार पे मार के उसके अलावा जो है LPG छोटा पेट्रोमैक्स है उससे उसके सर पर वार किया और उस महिला की मृत्यु हो गई। उसके बाद उसके द्वारा उस महिला से दुष्कर्म किया गया। इस संबंध में जो 302 IPC और 376 IPC में मुकदमा पंजीकृत किया गया है। अभियुक्त जो राजेश है उसकी गिरफ्तारी की गई।
पहले भी महिला से ये जानता था या पहली बार ही मिला था?
देखिए, अभी तो अभियुक्त द्वारा ये बताया गया है कि कल उसकी मुलाकात हुई थी और उस महिला को वो अपने साथ लेकर के अपने कमरे पर आया था।